नमस्कार, मैं हूं श्रीजन राज और आप देख रहे हैं Main Bhi Bharat. इस साल Rajasthan, Madhya Pradesh और छत्तीसगढ़ में चुनाव होंगे। इन तीनों ही राज्यों में आदिवासी जनसंख्या काफ़ी बड़ी है और चुनाव के दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण मानी जाती है। इन तीनों राज्यों में Gond और Bhil बड़े आदिवासी समुदाय हैं। इसके अलावा भी कई आदिवासी समुदाय के लोग इन राज्यों में रहते हैं। फिलहाल इनमें से दो राज्यों यानी छत्तीसगढ़ और Rajasthan में Congress और Madhya Pradesh में BJP की सरकार है। तो चलिए इन तीनों ही राज्यों के विधानसभा के चुनावी गणित में आदिवासी का स्थान, स्थिति और मुद्दों को समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले इन राज्यों में आदिवासी संख्या बल को ही समझा जाए। 2011 की जनगणना के हिसाब से इन तीन राज्यों की कुल जनसंख्या 16 करोड़ सड़सठ लाख बीस हजार चार सौ चवालीस है। इस जनसंख्या में अनुसूचित जनजातियों की कुल जनसंख्या तीन करोड़ तेईस लाख अठहत्तर हजार दो सौ बीस है, यानी इन तीनों राज्यों की कुल जनसंख्या का लगभग 19.4% है। इनमें सबसे बड़ी आदिवासी जनसंख्या एक करोड़ तिरपन लाख Madhya Pradesh में है, वहीं सबसे कम अठहत्तर लाख बाईस हजार छत्तीसगढ़ में है। Rajasthan की बात करें तो वहां आदिवासी जनसंख्या करीब बयानवे लाख अड़तीस हजार है। तीनों को मिलाकर कुल 520 विधानसभा सीटें बनती हैं। इनमें से 90 छत्तीसगढ़, 230 Madhya Pradesh और 200 Rajasthan में है। इन तीनों राज्यों की कुल 520 सीटों में से 101 सीटें अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित हैं। इन राज्यों में Madhya Pradesh में 47 विधानसभा सीटें आरक्षित हैं, छत्तीसगढ़ में 29 सीटें अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित हैं, वहीं Rajasthan में 25 विधानसभा सीटें आदिवासियों के लिए आरक्षित हैं। 2018 के विधानसभा चुनावों के नतीजों पर गौर करें तो तीनों राज्यों में अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित विधानसभा सीटों पर Congress का दबदबा दिखाई पड़ता है। इन तीनों ही राज्यों यानी Madhya Pradesh, छत्तीसगढ़ और Rajasthan की 101 आदिवासी आरक्षित सीटों में से Congress पार्टी ने कुल 67 सीटें जीती थी। 2018 के विधानसभा चुनाव में BJP को अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित सीटों में से 28 पर ही सफलता मिल पाई। ऐसा माना जाता है कि आदिवासी इलाकों में जमीन डोल जाने की वजह से ही BJP को इन तीनों राज्यों में सत्ता से बाहर होना पड़ा। 2018 के चुनावों में Congress और BJP के अलावा कुछ क्षेत्रीय दल भी अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटों पर अपनी छाप छोड़ती नजर आती है। इनमें से प्रमुख रहे छत्तीसगढ़ की Janta Congress Chhattisgarh और Rajasthan में भारतीय Tribal Party.
आइए अब राज्यवार इस गणित के मायने और समीकरण को समझने की कोशिश करते हैं। साथ साथ इन राज्यों के आदिवासी इलाकों में मौजूद मुद्दों की भी बात करेंगे। शुरुआत Rajasthan से करते हैं। 2011 के जनगणना के अनुसार Rajasthan की कुल जनसंख्या छह करोड़ पिचासी लाख अड़तालीस हजार चार सौ सैंतीस है। इनमें से बयानवे लाख अड़तीस हजार पाँच सौ चौंतीस राज्य के आदिवासियों की जनसंख्या है, जो कुल जनसंख्या का लगभग तेरह दशमलव चार प्रतिशत है। Rajasthan में सबसे बड़ा आदिवासी समुदाय Bhil है। इनकी राज्य में कुल जनसंख्या इकतालीस लाख है। यह माना जाता है कि यह समुदाय दक्षिण Rajasthan की अनुसूचित जनजाति की सत्रह सीटों पर सीधा और कई अन्य सीटों पर परोक्ष असर रखता है। भीलों के अलावा मीणा, दमरिया, तड़वी, Garasiya, कथौड़ी, कोकणा, कोली धोर, नायक, पटेलिया और सहरिया आदि Rajasthan के प्रमुख आदिवासी समुदाय हैं। जनगणना के आंकड़ों के अनुसार Rajasthan में पिचहत्तर प्रतिशत जनसंख्या ग्रामीण इलाकों में रहती है। इसी क्रम में राज्य के आदिवासी इलाकों में कई प्रबल मुद्दे हैं। इनमें सबसे पहला मुद्दा शिक्षा का है, जहां तेरह दशमलव आठ पाँच प्रतिशत छात्र छात्रा आदिवासी समुदायों से है। हालांकि आदिवासी छात्रों में उच्च शिक्षा का अनुपात सुधरा है। वहीं सरकारी कॉलेजों में सरकार को शिक्षा की गुणवत्ता पर ध्यान देने की जरूरत है। राज्य की आदिवासी साक्षरता दर बावन दशमलव आठ प्रतिशत है, जिनमें सड़सठ दशमलव छह प्रतिशत पुरुष और सैंतीस दशमलव तीन प्रतिशत महिलाएं हैं। इसके साथ ही राज्य में कुल आदिवासी ग्रेजुएट एक लाख निन्यानवे हजार दो सौ अस्सी हैं। इनमें बावन दशमलव आठ तीन प्रतिशत ग्रेजुएट हैं और बाईस दशमलव एक सात प्रतिशत पोस्ट ग्रेजुएट हैं। इसके अलावा राज्य में Kumbhalgarh वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का प्रस्ताव है। इसकी वजह से बीस आदिवासी गांव पर विस्थापन की तलवार लटक रही है। इस क्षेत्र में आने वाले गांवों में Bhil, Garasiya और देहाती Raika समुदायों के लोग रहते हैं। उनका कहना यह है कि इस क्षेत्र में बाघों का कोई इतिहास नहीं रहा है। यहाँ के ग्राम सभा ने इसके खिलाफ एक प्रस्ताव भी पारित किया है, जिसे इन्होंने राज्य के मुख्यमंत्री, राज्य के पर्यावरण और वन मंत्री और जिला कलेक्टर को जमा करवाया है। बहरहाल, हाल ही में राज्य की राजनीति में भी एक बदलाव आया है। पिछले चुनावों में दो सीट जीतने के बाद Bhartiya Tribal Party से अलग होकर कुछ नेताओं ने एक नई पार्टी का गठन किया है। इसका नाम Bharat Adivasi Party रखा गया है। इस पार्टी के संस्थापकों में BTP की टिकट पर जीते दोनों विधायक भी शामिल हैं।
इसी क्रम में चलते हुए अब छत्तीसगढ़ पर नजर डालते हैं। 2011 के जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ की कुल जनसंख्या दो करोड़ पचपन लाख पैंतालीस हजार एक सौ अट्ठानवे है। राज्य की कुल जनसंख्या का करीब तीस दशमलव छह प्रतिशत आदिवासी है, यानी छत्तीसगढ़ में तकरीबन अठहत्तर लाख बाईस हजार नौ सौ दो आदिवासी रहते हैं। Gond समुदाय की जनसंख्या राज्य में सबसे ज्यादा है। Gond समुदाय के अलावा राज्य में बैगा, भुंजिया, मुड़िया, हलबा, भतरा, परजा, धुरवा, दोरला, कोल, कोरवा, राजगोंड आदि समुदाय भी रहते हैं। कुल मिलाकर राज्य के कुल मतदाताओं का एक तिहाई आदिवासी है। छत्तीसगढ़ एक आदिवासी बहुल राज्य होने के कारण चुनाव में आदिवासी मुद्दे प्रमुख बन जाते हैं। छत्तीसगढ़ के आदिवासी इलाकों में विस्थापन, पलायन, कुपोषण, रोजगार जैसे कई अहम मुद्दे मौजूद हैं। इसके अलावा ये राज्य लंबे समय से नक्सल संगठनों और सुरक्षा बलों के बीच संघर्ष को भी झेल रहा है। राज्य की कुल आदिवासी साक्षरता दर उनसठ दशमलव एक प्रतिशत है, जिसमें उनहत्तर दशमलव सात प्रतिशत पुरुष और अड़तालीस दशमलव आठ प्रतिशत महिलाएं हैं। इसके साथ ही राज्य के चार हजार उनतीस गांवों में पचास प्रतिशत से ज्यादा आदिवासी जनसंख्या है। पर आज भी राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में बावन दशमलव छह प्रतिशत और शहरी क्षेत्रों में पैंतीस दशमलव दो प्रतिशत आदिवासी गरीबी रेखा के नीचे हैं। चुनाव की दृष्टि से कुछ केंद्रीय और बड़े मुद्दों की बात करें तो आदिवासियों के लिए बत्तीस प्रतिशत आरक्षण और दूसरी तरफ धर्म परिवर्तन करने वाले आदिवासियों को अनुसूचित जनजाति की सूची से बाहर करने का मुद्दा, हसदेव अरण्य की कटाई और नक्सल संगठनों से प्रभावित क्षेत्रों में सुरक्षा कैंप लगाने जैसे मुद्दे हैं जिन पर चर्चा हो सकती है। छत्तीसगढ़ में Congress और BJP में मुख्य मुकाबला रहता है, लेकिन इस बार दिल्ली और पंजाब में सरकार चला रही Aam Admi Party भी राज्य में चुनाव लड़ने की योजना बना रही है। इस पार्टी का फोकस आदिवासी इलाकों में ज्यादा होगा। इसके अलावा राज्य के एक बड़े आदिवासी नेता Arvind Netam ने भी छत्तीसगढ़ सर्व आदिवासी समाज नाम के संगठन को चुनाव मैदान में उतारने का फैसला किया है। आइए अब एक नजर Madhya Pradesh पर भी डाल लेते हैं।
Madhya Pradesh तीनों राज्यों में से सबसे बड़ा राज्य है, जहां राज्य की जनसंख्या सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ है और इनमें से एक करोड़ तिरपन लाख सोलह हजार सात सौ चौरासी आदिवासी हैं। मतलब राज्य की कुल जनसंख्या का 21 प्रतिशत आदिवासी लोगों का है। राज्य में Bhil और Gond दोनों ही बड़े समुदाय हैं। इसके अलावा बैगा, कोल, कोड़कू आदि कई समुदाय भी हैं। राज्य की 230 में से 47 सीटें आदिवासियों के लिए आरक्षित हैं। 2018 के विधानसभा चुनावों में भी आदिवासी वोट ने ही सरकार के गठन में अहम भूमिका निभाई थी। 2018 के चुनावों में 47 आदिवासी सीटों में Congress ने 30, BJP ने 16 और एक सीट निर्दलीय ने जीती थी। Madhya Pradesh के आदिवासी इलाकों से रोजगार की तलाश में सीजनल पलायन एक बड़ा मुद्दा है, क्योंकि आदिवासी इलाकों में खेती किसानी बारिश के भरोसे होती है। इसीलिए आदिवासी किसान एक ही फसल ले पाता है। परिवार पालने के लिए मजबूरी में आदिवासी परिवारों को साल के कम से कम छह महीने के लिए रोजगार की तलाश में बाहर जाना पड़ता है। Madhya Pradesh के आदिवासी इलाकों में शिक्षा के साधनों की कमी भी एक बड़ा मसला है। राज्य के आदिवासियों की कुल साक्षरता दर 50.6 प्रतिशत है, जिनमें उनसठ दशमलव छह प्रतिशत पुरुष और इकतालीस दशमलव पाँच प्रतिशत महिलाएं हैं। लेकिन चुनावों के लिहाज से आदिवासी इलाकों में सबसे बड़ा मसला बन रहा है आदिवासियों पर अत्याचार। नेशनल क्राइम्स रिकॉर्ड्स ब्यूरो के अनुसार राज्य में 2018 से 2021 के बीच आदिवासियों के खिलाफ तैंतीस हजार दो सौ उनतालीस क्रूरता के केस दर्ज हुए हैं, जो सालाना 15 से 20 प्रतिशत के दर से बढ़ रहे हैं। इस सिलसिले में सीधी कांड की काफी चर्चा हो रही है। दरअसल सीधी जिले में एक BJP विधायक प्रतिनिधि के बेटे प्रवेश शुक्ला ने एक कोल आदिवासी युवक के चेहरे पर पेशाब किया था। इस वारदात के बाद आदिवासी इलाकों में BJP से लोग काफी नाराज नजर आ रहे हैं। आज बस इतना ही। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया। ऐसे ही वीडियोस के लिए मैं भी भारत चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।